हेलो नमस्कार दोस्तों आप सबीका स्वागत है मेरे चैनल बीटक में और आपके लाहों जम्बो तो दोस्तों आप सही में से सभी लोग इंटरनेट देखते हो अलग कि यूज करते हो तो दोस्तों जो इंटरनेट होता है वो फाइव पार्ट्स में अभी तक टिवाइड हो चुका है तो दोस्तों जो फर्स जन्रेशन है सेकंड जन्रेशन है ठर्ड जन्रेशन है और फॉर्ट जन्रेशन है बहुत तो आच चुकी है लेकिन आने वाले टाइम में फिप जन्रेशन आने वाली है तो दोस्तों जो फिप जन्रेशन है वो काफी एडवांस टेकनोलोजी स को युज कर सकतें ऊसमें ना को ना कोई इंटरनेट को सैस के जाता था swords ना कोई इंटरनेट को यूज के हायता था ते क्यंकि दोस्तों उसमें सिर्फ और सिर्फ जी एसम in sticking a सिग्नल की फॉरम बनती थी तो दोस्तों जो स्ट्ण चनरेशन ए उसमें जो इंटरनेट आया और उसके बाद जो इंटरनेट चला वो सेकंड जनरेशन के वाद ही आया है तो दोस्तों उसकी स्पीड लगवक्त बहुत ही कमज़ूर थी और उसमें काफी अच्छा था वो लेकिन आने वारे टाइम में जैसे जैसे लोगों की ज़रूरत आम बरती गई तो जनरेशन को अपग्रेट करने की ज़रूरत पड़ी तो दोस्तों जैसे जनरेशन को अपग्रेट किया गया तो उसके बाद लाया गया थर्ड जनरेशन को तो दोस्तों जो थर्ड जनरेशन है वो काफी मलकी पॉपुलर था और काफी महंगा था उस टाइम के लेबल तक लेकिन दोस्तों उसमें सबसे बड़ी फैसलीटी यह थ तो दोस्तों इस थार्ड जनरेशन आई और उसके बाद आई मारे पास फॉर्ट जनरेशन तो दोस्तों जो फॉर्ट जनरेशन था उसका डाटा पहले बहुत ही महेंगा था लेकिन जैसे ही जियो आया तो जियो ने मलब की फ्री डाटा बेचा अपना और उस तरह से लोगों म जो इंटरनेट की स्पीड का देखा जा सकता है ग्राफ काफी हद तक जो टो जी और ठीजी के यूज़स से उनसे बहुत ज्यादा बढ़ गया है आज का ग्राफ जो इंटरनेट यूज़स है इंडिया की तो दोस्तों जैसे ही मलब की जो जीओ है उसने अपने प्लांस लाए उस तरह से जो एटल आइडिया और एक्सेक्टरा वाड़ा फॉन गेरा सिंस थी उनमें भी मलब की कॉम्पिटिशन बढ़ गया और उनके जो सिक्नल्स थे वो को यूज़स नहीं करता था क्योंकि जीओ काफी अच्छे प्लांस ला रहा था और दोस्तों जैसे उसके प्ला पाउर कॉम्पिटिशन मिला और इस तरह से जो जीओ और एट जीओ ने एटल और बोड़ा फॉन बगारा सिंस को बहुत ही पीछे छोड़ दिया और दोस्तों आज की डेट में भी जीओ के यूज़स काफी जादा है इसी कारण जो जीओ की स्पीड है वो उतनी जादा नह तो 4G में सब्सक्राइब बड़ा फिचर आया वो था ट्रू कॉलिंग मलव की नौइसलेस कॉलिंग दोस्तों मतलब की अगर आप किसी आदमी को कॉल करेंगे तो उसका जो सराउंडिंग का सौंड है वो ना आपको आएगा और आपकी जोंडिंग का सौंड है ना कोई को सब्सक्राइब को मिला कि जो 10th वो मलव की टाइम टॉ टाम इंक्रीस होती रही और अच्सीह उती रही तो दोस्तों अगर आपकी जो मलग की फिव्ट चन्रेशन आएगी तो दोस्तों उसमें सबसे इंपोर्टेंट बात यह होगी जो उसमें जो सिगडल आएगा वो असनidents की हर एक इंसान तक इजी से सिगनल पहुंच पाएगा और स्पीड बहुत ही अच्छी होगी और दोस्तों इस तरह से कुछ ना कुछ मलब की टेकनोलोजी में एडवांसमेंट आएगा दोस्तों इस तरह से जो फाइप जी सिगनल से वह काफी मलब की एडवांस लेबल के हम इंटरनेट का यूज जो फाइद की इंटरनेट का यूज इंडिया में कब तक करेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही आप देखते रहे मेरा चैनल बीटेक मैं आपके लिए ऐसे इंटरस्टिंग वीडियोज लाता रहूँगा तब तक के लिए जय जय भारत